प्यारे दोस्तों नमस्कार आज के इस ने वीडियो और मेरे यूटूब चैनल जाफ्स विट एजुकेशन वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि 27.6.2022 को तृती एम चतूत सेडी के रीक्त पदो पर विशेश पिछली जन जाती के पात्र विवाओं को उनकी पात्रतन उसाज जीले में सिधी भरती मतलब सरकारी नवकरी के लिए उनको जो है उनसे आगदन मंगाया जाएंगे तो इसी कड़ी में जो है 9623 पदो पर भरती की प्रक्रिया चालू हो चुकी है और गरिया बन जीले में भरती की प्रक्रिया चालू हो चुकी है तो 1223 पदो पर गरिया बन जीले में भरती होगी यह भरती जो है सरकारी नवकरी के लिए है 33 और 46 चड़ी के पद के लिए तो आपको आपकी योग्यता अनुसार आपको जोए नवक्री मिलेगी तो दोस्तो इसके लिए आपको करना क्या है तो दोस्तो आपको क्या करना है आवेदन कैसे भरना है आवेदन का प्रारूप क्या है यह संपूरा जनकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है दोस्तो इसके लिए आपको वीडियो अंतक देखने होंगे क्योंकि इसमें आपको मैं बता रहा हूँ कि आवधान कैसे भरना है और कब तक भरना है आवधान का प्रारूप क्या रहेगी और ज्यादा जनकारी के लिए आपको क्या करना यह संपूरा जनकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है दोस्तो यदि आप नए है तो चैनल को सब्स्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नए वीडियो का अपडेट आपको तूरंद मिल सके तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं आज की या वीडियो देखिए दोस्तो कर्याला कलेक्टर जीला गरिया बन चतिसगर द्वारा या प्रेस्विग्यप्ति जारी की गए जिसमें बोला गया है कि चतिसगर सासन द्वारा जो है जीले में तृतियम चतूत सेड़ी में अनुसुचित जन जाती वर्ग अंतरगत विशेश पिछडी जन जाती है तो बीस प्रतिसत आरक्षित पदों में सीधी भरती के रिक्त पदों के व्रुद्ध आयदको की भरती किया जाना है अगर इच्चू का भ्यरती सहायक अयुक्त आदिवासिवी का स्विभाक कक्छ क्रमांग 56 संयुक्त जीला करयालाई गरियाबंद में दिनांग 48-2022 तक निर्धारित आवेदन जो प्रारूप है उसमें आपको आवेदन करने होंगे इसके लिए से खड़िक योग्यता जाती निवास प्रमार पत्रत जीवीत रोजगार पंजियन उपस्थित होकर आवेदन कर सकते हैं तो आपको स्वयम उपस्थित होकर के आवेदन करने हैं निधारित आवेदन प्रारूप जीला गरियाबंद के वेबसाइट www.gariaband.government. इन पर उपलब्द है या दोस्तो आपको मैं जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहां से जा करके आप जो है आवेदन का प्रारूप डाउलोड कर पाएंगे दोस्तो उक्त संबंद में अधिक्त जान जो अधिक जानकारी के लिए यहां नंबर दी गई है दोस्तो सा जानकारी के लिए संपर्क कर सकते हैं और जान देख लिए दोस्तो यह अवेदन का प्रारुपए इसवेदन में आपको १धायं को नाम लिखना है आपका आभयधितपद सब्सकुद्ध और लिखना है अभी आप प्रोरुत का पुरा नाम हिंदी में लिखना और अंग्रेजी नीचे में उसके पिता WOW हिंदी में और दिनांग 11-2022 की स्थिती में आपको कितने साल हो रहा है यह दस्वी की अंग सुची के अनुसार यहां लिखना है कितने दिन हो रहा है कितने मा हो रहा है और कितना वर्षा उसके आधक किस रेडी तो कौन सा स्रेडी में आते हैं अनुसुचित जन जाती जो है विसेश्ट पि पता आपको अपने जो बिवहार का पताह उसको भेर लेड है फिर रहे करी आपको इस के लिए जो आधान गरियाबंद की निवासी entelt लिख लिए पता दि अपने दिवार का पताहिए पति यहां कोना नाम जैसे दसवी, दसवी का लिखना यहां दसवी लिखेंगे फिर बारवी, फिर कालेज, इसनातकोत्तर, बीएडेर जो भी आप किये होंगे उसके उनसार आपको उसके अतकों सब विध्याले से किये हैं, उतिम्ड़ करने का वर्स यहां डाल लेना है, कितने का पेपर रहा ने क्या उमिदवार विवाहित है, तो विवाहित देख लेंगे, यदि विवाहित है, तो विवा की स्तिती, जीद बच्चों की संख्या, और यहां आपको क्या करेंगे उनका नाम, यदि साधी सुधा है और आपके बच्चे है, तो यहां आपको बच्चों का नाम लिखन ने लिखन प्रमार पत्र की संख्या व प्रमारीव चिक्त पहरी मेंगे उसके प्र्मार दोर्प जाएकाकर के लिए ले सकते हैं क्योंकि यह दोस्तों सिधी भरती के लिए है गवर्मेंट जाब के लिए है तो दोस्तों थेंक यू फार वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो के साथ